फ्रेंड्स, आज आपको बताया जाएगा VitakindLiv के बारे में। बहुत इस तरह के क्वेश्चन आ रहे थे कि सर जो VitakindLiv मैनकाइंड की आती है उसके बारे में हमें डिटेल से बताएं, ए टू जेड जानकारी दें कि पशुओं के लिए फ़ायदा करती है तो कैसे करती है, किस तरह की स्थिति में हम इस VitakindLiv का उपयोग पशु में कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से पूरी जानकारी जितना हो सकता है शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा कि आप अपने पशु में उपयोग करेंगे तो विटाकाइंड का कितना बेनिफिट आपके पशु में है, कितनी डोज देनी चाहिए, कितने दिनों तक देनी चाहिए, एक पशु को आप कितनी मात्रा दे सकते हैं, प्रेग्नेंट दूध देने वाले पशुओं के लिए सेफ है या नहीं, या उसको बेनिफिट मिलता है या नहीं, छोटे भेड़ बकरियां या काफ है उनको अच्छा रिजल्ट देता है या नहीं, उसके बारे में पूरी डिटेल से आपको बताया जाएगा। तो इस चैनल पर भी नए आए हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, VitakindLiv आता है, ये मैनकाइंड का एक लिवरटोन आता है, क्योंकि इसके अंदर विटामिन्स भी आती हैं, आयरन टॉनिक भी आता है और साथ में लीवर का भी ये काम करता है। लेकिन इसके अंदर मिले हुए क्या होते हैं, देखो इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में इसके अंदर फेरस ग्लूकोनेट भी है, फेरस क्लोराइड भी है, थायमिन हाइड्रोक्लोराइड भी है, राइबोफ्लेविन भी है, निकोटिनमाइड भी है और साथ साथ में इसके अंदर कैल्शियम लैक्टेट भी है, लीवर एक्सट्रेट भी है, लीवर फ्रैक्शन भी है, इसके अंदर खाने का सिलीमेरियन भी है। तो ये आपके पशु के लिए बहुत ही ज़्यादा है, जो मैंने आपको बताया इस तरह के इसके अंदर मिले हुए होते हैं जो कि पशु के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देते हैं। तो इसका उपयोग यदि आपके पशु में किसी भी तरह का यदि लीवर से संबंधित कोई दिक्कत हो, जिनमें पशु कमज़ोर हो, मोटा तगड़ा नहीं हो पा रहा है, वजन नहीं ले पा रहा है, पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, तो उस स्थिति में आप इस तरह के लीवर टोन का उपयोग करना चाहिए। सबसे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है किसमें, पशु कमज़ोर है, खाना पीना नहीं कर रहा है, मोटा तगड़ा नहीं हो पा रहा है, वजन नहीं ले पा रहा है। इसी के साथ साथ यदि आप अपने पशु जिस प्रकार से डिवर्मिंग करवाते हैं, डिवर्मिंग कराने के बाद में आप दूसरे दिन से यदि आप इस तरह के लीवर टोन का उपयोग करते हैं तो आपके पशु में और भी अच्छा रिजल्ट पशु में देखने को मिलता है। तो आप इस तरह की, क्योंकि इसके अंदर विटामिन्स का भी ये काम करता है, आयरन टॉनिक का भी आपके पशु में काम करता है और लीवर का भी आपके पशु में ये काम करता है। यदि पशु की लीवर कमज़ोर हो गई किसी भी कारणवश, या कई इस तरह की जो बीमारी हो गई जिसके अंदर कोई बैक्टीरियल हो या वायरल हो या अदर फंगल इन्फेक्शन हो या प्रोटोजोआ जनित रोग हो यदि आपके पशु में हो गया हो, जिसके अंदर लीवर डैमेज हो गई है, लीवर को प्रिपेयर करने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। इसी के साथ साथ जो मैंने बताया कि पशु में ब्लड में ग्लूकोज या आरबीसी आयरन की कमी, उसको भी ये कंट्रोल करने का काम करता है। इसका उपयोग किसी भी तरह की मेटाबॉलिक डिजीज़ है उसमें कराएं, सिंपल इंडाइजेशन में, या कई दिनों से यदि आपका पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, सुस्त रहता है, तो वहाँ पर आप इसका उपयोग पशुओं में ज़रूर करवाएं। कहने का मतलब है कि VitakindLiv का उपयोग कमजोरी से कमज़ोर पशुओं को हेल्दी रखने, मोटा तगड़ा करने, वजन बढ़ाने और कई तरह की बीमारियों से बचाने में इस विटाकाइंड का उपयोग, लीव का उपयोग किया जाता है, जो कि पशुओं के लिए बहुत ही अच्छी रामबाण है। तो आप इसका उपयोग सभी तरह के पशु में प्रयोग कर सकते हैं, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर या जो पोल्ट्री फार्म है, जितने भी ऑल एनिमल्स हैं उन सभी में आप इसका उपयोग पशु में कराएं। रही बात यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है, दूध देने वाला पशु है, उनमें भी आप प्रयोग करा सकते हैं, प्रेगनेंसी सेफ है। साथ में जो दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा भी बढ़ाती है और जो पशु खाना प्रॉपर नहीं खाते, जुगाली कम करते हैं, तो वहाँ पर यदि आप इसका उपयोग करते हैं तो दूध देने वाले पशु में प्रॉपर खाएगा पिएगा तो पशु में दूध की मात्रा भी ये बढ़ाएगा, यानी नुकसान किसी तरह का नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा आपके पशु में ये Vitakind-Liv आपके पशु में करती है। सबसे अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देती है यदि आप सही मात्रा में सही तरीके से यदि पशु में उपयोग करते हैं तो। इसकी डोज जिस प्रकार से गाय भैंस हैं उनमें आप पर डे के हिसाब से सौ एम एल सौ एम एल गाय भैंस लार्ज एनिमल्स हैं उनमें आप उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से यदि काफ हैं, जो भेड़ बकरियां हैं, जो छोटे बछड़े बछड़ियां हैं, उनमें आप 20 एम एल पर डे के हिसाब से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। या आप अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं तो 20-20 एम एल सुबह शाम भी आप अपने भेड़ बकरियों में दे सकते हैं, काम में दे सकते हैं। इसी तरह से सुअर के अंदर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं 20 एम एल से लेकर के 30-40 एम एल तक, जिस तरह से जितना बॉडी वेट होता है उसी के अनुरूप आप इसका उपयोग करें। यानी कहने का मतलब है कि सभी तरह के पशु के लिए सेफ है। आप देना कैसे है, आप इसको डायरेक्ट ओरली भी दे सकते हैं, यानी डायरेक्ट ओरली भी दे सकते हैं, या पानी में घोल करके भी आप अपने पशु को पिला सकते हैं, या जो भी यदि आप अपने पशु को बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें मिक्स करके भी आप अपने पशुओं को खिला सकते हैं। या यदि आप अपने पशु को जिस तरह से कई इस तरह के कहते हैं कि सर इसको कौन से कब दें, खाली पेट, भर पेट या खाना खाने के बाद में, यानी किसी भी समय यदि आपको टाइम मिलता है उसी समय आप अपने पशुओं को इस तरह का लिक्विड पशुओं को दिया जा सकता है जो पशुओं के लिए सेफ रहता है। तो अच्छी तरह से तो वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक बेटे उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज वीडियो आपको ऐसे मिलते रहेंगी, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।